तो guys Indian bike driving 3D के अंदर आज हम बनने जा रहे हैं Iron man. तो हाल ही में कुछ दिन पहले हम बने थे सुपरमैन और आज की न्यूज़ में हमें दिखा रहे हैं कि हम एक दिन के लिए बन सकते हैं Iron man और इसको बनने के लिए हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमें अपने मोबाइल के अंदर लिखना है Iron man और उसके बाद हमें कुछ मैसेज आएगा और हमें उसको टेस्ट को पास करना है। उसके बाद हम बन सकते हैं Iron man. तो हम बाहर यहाँ पर आ चुके हैं और मोबाइल निकाल लिए अपना और उसके अंदर हम लिखते हैं Iron man और Iron man लिखने के बाद हमें इस अपने मोबाइल के नीचे टिक कर देना है सही का। उसके बाद हमें थोड़ी देर बाद एक मैसेज आएगा और मैसेज आने के बाद हमें कुछ टेस्ट भी देने पड़ेंगे, तब जाकर हम Iron man बन सकते हैं। तो अभी तक तो मैसेज नहीं आया, मगर हमें लगता आ गया, आ गया और मैसेज आ चुका है, हम Iron man बन सकते हैं, लेकिन कुछ टेस्ट पास करने पड़ेंगे। सबसे पहले हमें पुलिस स्टेशन के अंदर जाना है और सारे पुलिस वाले को मारना है। यार ये टेस्ट तो मुझे काफ़ी डिफ़िकल्ट दे चुका है, क्योंकि काफ़ी मुश्किल होने वाला है ये टेस्ट और इतना ज़्यादा मुश्किल टेस्ट हमें दे चुका है। मगर भाई Iron man बनने के लिए गाइज मुझे कुछ भी टेस्ट अगर दे दे तो मैं उसको कर सकता हूँ। तो आ चुके हैं मैं बात ही बात में हम पुलिस स्टेशन के पास। पहले तो हम यहाँ पर पार्किंग यानी कि साइड में अपनी बाइक को ऐसे जगह लगाता हूँ कि बाहर से जो पुलिस वाले आए तो उससे मैं बचकर यहाँ से भाग सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पर अपनी बाइक को घुमा करके एकदम अच्छे से लगा लिया कि अंदर कोई पुलिस वाले को मारने के बाद हम भाग सकें। तो पहले तो मुझे कुछ प्लान बनाने पड़ेगा। तो मैं पुलिस स्टेशन के अंदर देख लेता हूँ क्या चल रहा है। तो ये बाहर जो दो गार्ड खड़े हुए हैं, इन दोनों के पास गन है, देख सकते हो गाइस काफ़ी खतरनाक। यहाँ पर साइड में तीन लोग बैठे हुए हैं और इस तरफ आगे तीन पुलिस वाले हैं जिसके पास कुछ भी नहीं है, खाली हाथ ये लोग बैठे हुए। और जेल के अंदर एक कैदी और साथ ही साथ ये रहा एक आदमी बैठा हुआ। तो इसको हम मार सकते, लेकिन उसके लिए मैं वेपन बहली लेकर के आ चुका हूँ अपना। और दो पुलिस वाले जिसके पास पहले गन है उसको हमें मारना है। तो यहाँ पर मैं निकाल लेता हूँ अपनी गन और ये सामने दिख रहा है पुलिस वाला जिसके पास है गन, तो इसको मुझे मारना है पहले। मैं इसको डायरेक्ट हेड शॉट मारता हूँ। तो यहाँ पर लगा लगा, अबे यार ये मारा क्यों नहीं, अबे कितना ज़्यादा हेल्थ है गाइस इसके पास। एक बोरा भाई वो डैमेज काफ़ी दे रहा है। अबे यार यार लग लग लग, ये गया यार, कितना ज़्यादा हेल्थ है और मेरा पूरा का पूरा हेल्थ ख़त्म लगता है भाई।
मैं मर जाऊंगा। यहाँ पर मैं इन्फिनाइट हेल्थ भी नहीं लगा सकता क्योंकि एक पुलिस वाला मेरे पीछे पड़ा हुआ, तो इसको मारता हूँ यार, यार मार मार गया ये। मतलब जिसके पास गन है ना गाइस उसके पास ज़्यादा हेल्थ है, और जो लोग मुक्के से मारने आते हैं उसके पास कम हेल्थ है। तो पहले तो मैं इन्फिनाइट हेल्थ लगा लेता हूँ क्योंकि हेल्थ काफ़ी कम है। और उसके बाद अब हम चलते हैं बाहर की तरफ क्योंकि मैंने इन्फिनाइट हेल्थ लगा लिया है और अगर कोई पुलिस वाले भी मुझ पर अटैक करते हैं तो मैं उनसे बच सकता हूं और यहां से निकल सकता हूं। और बाइक को इसलिए मैंने एक घुमा करके रखा था, साइड सीधा करके एकदम, ताकि मैं भाग जाऊं। लेकिन यहाँ पर कोई भी पुलिस वाला मुझे दिख नहीं रहा, ये सामने से आ रहा है। और भाई मैं पहुंच चुका हूँ घर की तरफ और यहीं पर मैं बाइक को रख देता हूँ। यार इस गाइक बाइक का पेट्रोल ख़त्म हो चुका है। ये पुलिस वाले लोग क्या कर रहे हैं भाई, मैं कुछ देख लेता हूँ। अब मुझे क्या करने के लिए कहा गया, तो मुझे उठाना है जेट पैक बिल्डिंग के अंदर से, जो इनविजिबल बिल्डिंग है गाइस। तो कौन सा बिल्डिंग इनविजिबल है जिसके अंदर में हम जा सकते हैं। तो पहले तो मैं बाइक को, अपने बाइक को साइड में लगा लेता हूँ ताकि इस बाइक से मुझे दिक्कत ना हो, क्योंकि अब मैं लेने वाला हूँ अपनी पल्सर आर एस टू हंड्रेड और उससे मैं जाता हूँ अगले टेस्ट को करने के लिए। तो मैं अपने घर के पीछे एक बाइक रखता हूँ और एक जेड एक्स टेन आर और एक बाइक आगे भी उस तरफ मैं रखने रख रखता हूँ, वो है के टी एम। और अब चलते हैं उस जेट पैक को ढूंढने के लिए। तो मुझे पता तो है नहीं कि कौन सा बिल्डिंग इनविजिबल है, मगर चेक करके मुझे पता चल जाएगा कि कौन सा बिल्डिंग इनविजिबल है। उस पर मैं अपनी बाइक को अंदर करूँगा ना तो ही मुझे पता चल जाएगा। तो ये बाइक, ये घर तो गाइस इनविजिबल नहीं है क्योंकि इसके अंदर हम नहीं जा पाए। सामने एक बिल्डिंग दिख रही, ये भी नहीं है। तो यार कौन सी वाली बिल्डिंग है मुझे चेक करना पड़ जाएगा। पहले तो मैं देख लेता हूँ। सामने से एक बिल्डिंग है और इस तरफ एक बिल्डिंग है। ये मुझे हल्की लग रही है मगर ये नहीं है यार, क्योंकि इतनी ज़ोर से मैंने टक्कर मारा मगर इसके अंदर मैं नहीं गया। ये बिल्डिंग में मुझे लग तो रहा है कि यही बिल्डिंग है गाइज। फाइनली मुझे पता चल गया क्योंकि ये पिलर और सामने से एक रास्ता जो कि हल्का मुझे लग रहा है कि इसके अंदर मैं जा सकता हूँ। तो दूर से मैं इसको ठोकता हूँ बाइक से और तोड़ कर अंदर चला जाऊँगा गेट दरवाज़ा। और सामने से गया एकदम फुल स्पीड में भाई, थोड़ा स्पीड कम था जिसकी वजह से मैं नहीं जा पाया। एक दो दान और ट्राई करके देखते हैं, अगर इसके अंदर जा पाए तो ठीक, वरना मुझे नहीं लगता कि ये बिल्डिंग भी इनविजिबल है।
उसके लिए मुझे काफ़ी मेहनत फिर करना पड़ जाएगा। तो मैंने यहाँ से ठोकर मैं फाइनली अंदर आ चुका हूँ और जेट पैक भी मुझे दिख चुका है। तो जेट पैक को मैं उठाता हूँ। तो यहाँ पर पहले मैं देख लेता हूँ मुझे करने के लिए क्या। भाई मुझे चार डायनासोर के ऊपर बैठना जो कि अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट डायनासोर, और उसी लिए मुझे ये जेट पैक दिया गया है। तो मैं जेट पैक से आसान से बैठ सकता हूँ, लेकिन यार वहाँ काफ़ी खतरनाक खतरनाक डायनासोर है गाइस, ये तो आपको पता होगा ही। और उसके ऊपर मुझे उसकी राइडिंग करनी है क्या? नहीं, मुझे सिर्फ उसके ऊपर बैठना है, मतलब कि मैं उसके ऊपर खड़ा भी हो गया तो ये मेरा हो जाएगा टेस्ट। तो उसके लिए मुझे डायनासोर ढूंढना है। अभी तक तो कोई डायनासोर दिखे नहीं, मगर ये दिख चुका है लंबी गर्दन वाला। तो इसके ऊपर तो हम आराम से बैठ सकते हैं क्योंकि ये मुझे कुछ डैमेज देगा नहीं। और ये रहा, ये लग रहा है काट रहा है क्या? अबे ये क्या, अबे मैं इसके ऊपर नहीं बैठ रहा हूँ, ये मैं नहीं बैठ पा रहा हूँ। ये क्या हो रहा भाई, ये तो काफ़ी तेज़ चल रहा है, इतनी ऊंची डायनासोर फिर भी ये काफ़ी तेज़ चल रहा है। मैं ना एक काम करता हूँ, इसके गर्दन पे ही बैठ जाता हूँ, शायद हो जाए। तो ये हो चुका है, ये पूरा हो गया, हो गया साठ एकदम मैं इसके ऊपर था शायद से, मुझे लगता है हो तो गया ये डायनासोर के ऊपर। और सामने से गाइज मुझे आवाज़ आ रही कुछ अलग डायनासोर, अब वो दिख रहा भाई टीरेक्स, जो कि काफ़ी खतरनाक डायनासोर यार, ये तो कुछ ही सेकंड में वेस्टेड कर देता हमारे कैरेक्टर को। तो इसके ऊपर भी मुझे बैठ जाना, क्योंकि ये जब आ ही चुका है तो इसके ऊपर ही मैं बैठ जाता हूँ। तो ये देख रहा है नहीं अभी, इसके ऊपर हम आराम से बैठ सकते हैं। बस लैंडिंग सही हो, डाइव एकदम सही परफेक्ट हो गया तो मैं इसके ऊपर बैठ सकता हूँ। मगर ये पेड़ जो है ना दिक्कत दे रहा, थोड़ा आगे चलते हैं। और वो डायनासोर तो मेरा पीछा करेगा ही। तो एक के ऊपर तो मैं बैठ चुका हूँ, दूसरा डायनासोर मुझे दिख नहीं रहा, शायद से इसके पास मैं गया ना तो फिर से ये आ जाएगा। तो ये देख लो, ये डायनासोर के ऊपर मैं फिर से लैंड करता हूँ, वो आ जाएगा। देख लो गाइस ये आ चुका है, मैं इसके ऊपर फिर से चला गया। ये देख लो पूरा मैंने दोम को, और ये देख लो इस डायनासोर के मैं मुंह के अंदर से निकल चुका हूँ यार, और इसने मुझे देखा नहीं, वरना गाइस कुछ अलग। ये देख लो इसके पूरा सर के ऊपर से जा रहा हूँ मैं, मगर ये लगता है मुझे देख नहीं पा रहा है। तो दो डायनासोर के ऊपर से मैं आ चुका हूँ। अब तीसरा वाला मुझे दिख चुका है सामने से, वो छोटा वाला डायनासोर। काफ़ी दूर ढूंढने के बाद अगर मैं ज़्यादा नीचे जाता हूँ तो ये मेरे कैरेक्टर को वेस्टेड कर सकता है। मगर ये देख लो गाइस, ये तो देख ही नहीं रहा, मैं इसके पीठ के ऊपर एकदम खड़ा हो गया था। और तीन डायनासोर तो हो चुका है, अब बचा है गाइस फाइनली एक डायनासोर, जो कि वो काफ़ी खतरनाक है यार। वो तो हमारे कैरेक्टर को तुरंत ही वेस्टेड कर देता है। और देख लो जिसका नाम मैं ले रहा था और वही डायनासोर मेरे सामने है।
ऊँची पीठ वाला डायनासोर यार ये काफ़ी खतरनाक है, इससे मुझे बचना है। तो इसके पीठ के ऊपर भी मुझे बैठ जाना है। ये देख लो मैं इसके गर्दन के ऊपर बैठ चुका हूँ। तो मैंने चार डायनासोर डिफरेंस डिफरेंट डायनासोर के ऊपर बैठ चुका हूँ। अब कुछ सेफ जगह पर मैं चला जाता हूँ जहाँ पर डायनासोर नहीं आ सके। और मैं कुछ देर यार कितनी दूर में आ चुका हूँ कि अभी तक नहीं निकल पाया। अब निकल चुका हूँ और यहीं पर रुकता हूँ। ये कुछ सेफ जगह यहाँ पर है तो मैं यहाँ पर बैठ सकता हूँ, फाइनली उतर सकता हूँ मतलब के। और यहीं पर मैं उतर जाऊँ और देखते हैं अगला टेस्ट मुझे क्या करना है। तो अगला टेस्ट मुझे आ चुका है यहाँ पर। और गाइस इस टेस्ट में मुझे बताया गया है कि भाई तीन एमपीसी को मारना है, वो भी दस शॉट में, मतलब दस गोली में मुझे तीन एमपीसी को मारना है। और गाइस मेरा निशाना जो है ना वो काफ़ी हार्ड है, जिसकी वजह से मुझे ना उतना दिक्कत की बात है नहीं। तो मैं कोई सा भी बिल्डिंग पे जा सकता हूँ क्योंकि उसमें लिखा नहीं कि एक किस बिल्डिंग पर जाना है। तो जहाँ से मुझे एमपीसी दिख जाता है मैं उसको वहीं से शूट कर दूँगा। ये काफ़ी ऊँची बिल्डिंग था, सामने थोड़ा नीचा बिल्डिंग दिख रहा है क्योंकि इस वाले बिल्डिंग से ना मुझे एमपीसी दिख ही नहीं रहा था। और इस बिल्डिंग पर मैं आ जाता हूँ और इस बिल्डिंग के ऊपर से मैं एमपीसी तीन एमपीसी को दस शॉट में मारना, मतलब दस गोली में मुझे तीन एमपीसी को मारना है यहाँ पर से। तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ स्पाइनर और इसी से मुझे इस गन से मारना है। जूमिंग करके मुझे दिख ही जाएगा और शायद से लग जाए भाई, मुझे बुलेट गोली कमाना नहीं है यहाँ पर। पहला हो चुका है यार और मैं इस दफ़ा तो इसको मार ही दूँगा दो शॉट में यार। तो ये गया, एक गया भाई, अभी पहला हुआ है। और अब देखते हैं दूसरा में ये गया, दो गोली और एक को मैंने मार दिया है, तो दो में मैं एक मार सकता हूँ यहाँ पर आसानी से। और इसको तो मैंने पहले ही शॉट, मतलब अभी तीन बुलेट गया और दो को मैंने मार दिया, अभी सात मुझे बचा है और एक लोग को मारना है, जो कि मेरा निशाना काफ़ी हार्ड है यार, मैं इसको आराम से मार सकता हूँ। ये देख लो चार बुलेट में ही मैं तीन लोग को मार दिया यार, कितना मस्त निशाना है गाइस।
टेस्ट क्या है हमारा?
अब देख लेता हूँ क्या करने के लिए कहा गया।
अगला टेस्ट आ चुका है।
तो तीन पुलिस को कार से मुझे उसको ठोकना है और मारना है, मतलब कार से ठोकना है।
अगला टेस्ट है कि हमें तीन पुलिस वालों को कार।
तो कार तो मेरे पास है नहीं गाइस, और उसके लिए मुझे ना पुलिस वाले के ही कार से काम चलाना पड़ेगा। तो यहाँ पर पुलिस वाले दिख तो नहीं रहा, ये सामने से आया और ये उतर चुका है, सामने से नहीं जाता वरना मैं ये देख लेगा तो फिर फायर करना स्टार्ट कर देगा। तो अब मैं इसकी ही कार ले लेता हूँ और उसके बाद इसको ही मैं ठोक देता हूँ इसी कार से। तो ये सामने दिख रहा है भाई, गया कहाँ ये? एक और पुलिस वाला आ गया, एक को तो मैंने मार दिया है और एक और पुलिस वाला आ चुका है जो कि कार लेकर।
भाई बस ये उतर जाए कार के अंदर से तो ही मैं इसको मार सकता हूँ। तो सामने वो दिख रहा है जो कि आ रहा है पुलिस वाला, मैं यहीं पर रोकता हूँ। पूरा मैं ब्रेक मार रखा था जिसकी वजह से मेरी कार आगे तो नहीं गई और वो पुलिस वाला उतर चुका है। अब मैं इसको ठोक देता हूँ, बस ये गोली ना चला दे भाई, इसका मुझे डर है। तो ये सामने से जा रहा है तो मैं इसको पीछे से ठोक देता हूँ। ये देख लो मैंने दो पुलिस वाले को मार दिया है। अब तीसरा पुलिस वाला बचा जो कि वो भी कार लेकर आ चुका है। सामने से इसकी कार को ठोकता हूँ, वो ज़रूर कार से निकलेगा बाहर। ये देख लो मैंने इसको ठोका और ये तुरंत ही कार से निकल गया भाई, और ये मुझ पर अटैक भी नहीं कर रहा है। तो मैं इसको ठोक देता हूँ। तो ये देख लो मैंने तीन पुलिस वाले को मार दिया है, मतलब कि मैंने सारे टेस्ट पास कर दिए। अब मुझे करना है कुछ, मैं यहाँ पर कार से निकल चुका हूँ और जैसे ही मैं खड़ा होता हूँ यार, मैं कितनी ऊपर चला गया हूँ और इतनी ऊपर गया और यहाँ से मैं गिरा एकदम। अब यार किसी ने मुझे ऊपर खींच लिया और फिर से ला कर मुझे अपने ही स्विमिंग पूल के अंदर फेंक दिया, जो कि इतनी ऊपर से गिरने के बाद भी इतने सारे खून निकल चुके गाइस। फिर भी मैं बेस्टेड नहीं हुआ, मुझे कुछ भी नहीं हुआ, दर्द भी नहीं हो रहा। शायद से मैंने, मुझे मेरे अंदर लग रहा है कि Iron man की पावर आ रही है। Iron man का सूट यहीं कहीं पर होगा, वो मुझे देखना है। तो घर के अंदर तो नहीं है यार। और आगे की तरफ देखता हूँ बाहर निकल के, शायद से मुझे लगता है कि इसी तरफ वो Iron man का सूट रखा होगा। तो ये देख लो गाइस, Iron man का सूट मेरे सामने बन रहा था। अब मेरी बॉडी पर ये चिपक रहा है, मुझे अचानक से चक्कर आ गया, मैं नीचे गिर गया था। और फाइनली मैं Iron man बन चुका हूँ। पावर मेरे अंदर बहुत सारे आ चुके हैं, मैं उड़ भी सकता हूँ। एकदम खतरनाक गाइस, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे Iron man बन के। और मैं कितनी ऊपर उड़ सकता हूँ, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है, यहाँ से देख सकता हूँ। तो आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और साथ ही साथ हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे ही मज़ेदार Indian bike driving 3D के वीडियो को देखने के लिए। तो अगर आपको हमारी पिछली वीडियो देखनी हो तो जितने भी स्क्रीन पर यहाँ पर फ़ोटो आ रहे हैं उसको हमारे चैनल पर आप जाकर देख सकते हो।